सब्सक्राइब करें न्यूज 89 चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें सबसे तेज सबसे पहले खबरे देखने के लिए धन्यवाद यहां के नगर कॉंसल के करमचारियों की और से पंजाब सरकार से अपनी मांगो को मनवाने के लिए स्तारा वा अठारा जुलाई तक काम का ठपकर हड़ताल की गई थी जिसके चलते हड़ताल के पहले दिन नगर कॉंसल राजप्रा की आठ के करीब मुलाजम जथे बंदियों दवारा नगर कॉंसल दफ्तर के बार धरना देने के पश्चात भूदवार को नगर कॉंसल मुलाज मार्च निकाला गया और सम्मूहु मुलाजमों द्वारा बाबा साहिब अम्बेदकर जी के खुत के आगे ओदे लगा कर नए तरीके से अपना विरोज जताया गया इसके बाद पैदल मार्च निकालते हुए मुलाजम पट्याला रोड पस्तित यहां के शहीत सत्य प्रकाश प्रभाकर चौंक पर पहुँचे और अपना विरोज जताते हुए सरकार के खिलाव जमकर नारेबाजी की इस मौके पर महिला मुलाजम भी बड़ी संख्या में मजूद रही इस मौके पर जीला परधान सफाई सेवक यूनियन हांसराज बरवारी से निउज 89 ने विशेश तोर पर बात की आई ये आपको सुनाते हैं कि इस मौके पर हंसराज बनवारी का क्या कहना था असी इस करके सोचे सारी इंदान है कि जड़े भुल्ब ओते जड़े इस यह मेद का चौक ज़ता के अशी इतने टैम जड़ा है का लाई ये इसकार के सारे प्रतान ने एक इक बुटा जारा जड़ा है बुल्णा दा इक कुरे लाया बाता बनुसाल दा शुत्र है और शेर पाणी मिंदा रहे पुल्ण फुल्ण और असी सब्सक्राइब करें ललीत कुमार के साथ मीडिया परसंदीब चौधरी न्यूजटी नहीं सब्सक्राइब करें न्यूजटी ने चैनल को और बेल आइकन दबाना ना दूलें सबसे तेज सबसे पहले खबरें देखने के लिए धन्यवाद